हेलो, वेलकम। आज हम जानेंगे 5S। 5S मतलब सेरी, सेइतोन, सेइसो, सेइकेत्सु और शित्सुके क्या होता है, इसके बारे में आज जानेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके अर्थ मीनिंग बताया गया है। कांजी में कैसे लिखते हैं, हिरागाना में कैसे लिखते हैं, इंग्लिश इसका क्या है और हिंदी में क्या कहते हैं। सेरी को हिंदी में छांटना कहते हैं, सैतोन को सुव्यवस्था कहते हैं, सेइसो को सफाई कहते हैं, सेइकेत्सु को मानकीकरण कहते हैं, शित्सुके को अनुशासन कहते हैं। आप इन शब्दों के जापानीज कांजी में कैसे लिखते हैं वो यहाँ देख सकते हैं। ये उदाहरण है सेरी का, सेई कैसे लिखा जाता है और उसका मीनिंग क्या है उस लेटर का, उस कांजी के लेटर का, और री कैसे लिखा जाता है, री की कांजी का क्या मीनिंग है वो आप देख सकते हैं। इसी तरीके से सेइतोन का मीनिंग क्या होता है, सेई का मतलब क्या होता है, तोन का मतलब क्या होता है, आप यहाँ देख सकते हैं। इसी तरीके से सेई सो, सेई का मतलब क्या होता है और सो का मतलब क्या होता है, ये दोनों आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी प्रकार आप देख सकते हैं सेई केत्सु का मतलब क्या होता है। और अंत में आप देख सकते हैं शित्सुके का कांजी में कांजी, शित्सुके के कांजी लेटर का क्या मतलब होता है। 5S जो है वो टोयोटा प्रोडक्शन सिस्टम का एक टर्म है जो विजुअल मैनेजमेंट के लिए बनाया गया है। 5S एक विजुअल मैनेजमेंट है।
5S के अंदर ये पांच वर्ड जो आते हैं उसके मतलब क्या हैं, वो क्यों यूज़ किए जाते हैं और उसको करने से क्या फ़ायदा होता है वो हम अब जानेंगे। तो सबसे पहले सेरी। सेरी का मतलब होता है सॉर्टिंग। तो इसमें हम सभी आइटम्स को सॉर्ट करते हैं, अलग-अलग करते हैं उसके टाइप के अनुसार, और उसमें ये देखते हैं कि कौन सा आर्टिकल, कौन सा आइटम हमें ज़रूरी है और कौन सा हमें नहीं ज़रूरी है, उसको हम अलग-अलग करते हैं। इससे क्या होता है? इससे ये होता है कि हमारा खोजने में, कोई वस्तु को खोजने में जो समय लगता है वो कम हो जाता है, क्योंकि हम वस्तु के प्रकार के अनुसार उसको एक अलग जगह देते हैं। तो इसीलिए सॉर्टिंग करने से हमें ये सहायता मिलती है। दूसरा, हम किसी अननेसेसरी, गैर ज़रूरी चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देते, क्योंकि वहाँ पे से हम उसको दूसरी जगह हटा चुके होते हैं सॉर्टिंग के थ्रू। और क्या फ़ायदा होता है कि आपका स्पेस, जगह जो कई तरह के चीज़ों से भरा हुआ था, अब केवल ज़रूरी चीज़ों से भरा हुआ है। तो गैर ज़रूरी चीज़ों का जो स्थान खाली होता है वो हम ज़रूरी चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही क्योंकि गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं उसको आप अलग करते हैं, तो इसीलिए आप अपनी सेफ्टी को भी, सुरक्षा को भी बढ़ाते हैं। इसी तरीके से सैतोन का मीनिंग क्या होता है, क्यों यूज़ किया जाता है और क्या फ़ायदा है। तो सैतोन, सैतोन में हम सभी वस्तुओं को उसके काम के अनुसार, उसके फंक्शन के अनुसार उस कार्यस्थल पे एक उपयुक्त जगह पे रखते हैं। सभी आइटम्स के लिए एक उपयुक्त जगह हम देते हैं, उसे सही से अरेंज करते हैं, सही से क्रम में लगाते हैं।
ये सेतोन में हम करते हैं। इससे क्या होता है कि हमारा काम स्मूथली और ईजली होता है, आसानी से होता है। इसी तरीके से सेसो में सेसो में हम उस जगह की, अपने कार्यस्थल की और यूज़ करने वाली मशीन या टूल या जो भी चीज़ें हम काम के दौरान इस्तेमाल करते हैं, उन चीज़ों को हम साफ़ करते हैं। इससे क्या होता है कि इसकी कार्य क्षमता और सुरक्षा बढ़ती है और ये अगर हम प्रोडक्शन में इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो प्रोडक्शन प्रोसेस भी सुधरता है। साथ ही इसमें हम काफ़ी सुरक्षित वातावरण बनाते हैं इसके करने से और जिससे हमें काम करने में आसानी होती है। और साथ में हम कोई प्रॉब्लम अगर हमें मिलती है तो क्योंकि वो जगह काफ़ी साफ़ सुथरा होता है तो वो चीज़ हमें तुरंत से आइडेंटिफाई हो जाती है, तुरंत से दिख जाती है। आसपास में कोई भी चीज़ हमें अगर डिटेक्ट होती है, प्रॉब्लम डिटेक्ट होता है तो वो आसानी से दिख जाती है क्योंकि वहाँ पर साफ़ सफाई होती है। आगे है सेइकेत्सु। सेइकेत्सु का मतलब होता है स्टैंडर्डाइज। स्टैंडर्डाइज पहले किए गए तीनों एस का हम स्टैंडर्डाइज करते हैं। पहले किए गए तीन एस हैं sorting, set in order and shining, cleaning. तो इन तीनों चीज़ों को स्टैंडर्ड के रूप में, एक मानक के रूप में निर्धारित करना सेइकेत्सु कहलाता है। तो इससे ये फ़ायदा होता है कि हम ये श्योर करते हैं कि ये तीनों चीज़ें सेरी, सेतोन और सेसो सही ढंग से और नियमित रूप से हो रही है। तो इसका हम स्टैंडर्ड बनाते हैं, इसका एक नियम बनाते हैं। शित्सुके, शित्सुके में हम अब देखते हैं कि ये जो चार चीज़ें हमने की है, चार एस जो किए हैं, 4S जो किए हैं, इन 4S का पालन हो रहा है या नहीं, इस चीज़ को हम एश्योर करते हैं।
तो इसमें सेरी, सेतोन, सेसो, सेकेत्सु ये चारों ही एस का पालन हो रहा है या नहीं, इस चीज़ को हम मेंटेन करने के लिए, सस्टेन करने के लिए हम ये पांचवा एस कर। आप देख सकते हैं कि सेरी, सेतोन, सेसो, सेकेत्सु, शित्सुके ये पांचों एस मिलके 5S कहलाते हैं। अभी हाल फिलहाल क्योंकि हमें सुरक्षित भी रहना है अपने कार्यस्थल में काम करते हुए, ये 5S के बनने के बाद एक न्यू कॉन्सेप्ट आया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस चित्र में देख सकते हैं कि 5S किन पांच अवयवों से बना है, वो है सेरी, सेतोन, सेसो, सेकेत्सु, शित्सुके। एक और टर्म है 6S, जिसमें इन्हीं 5S के वर्ड्स में एक और एस जुड़ जाता है, वो है सेफ्टी। तो सेफ्टी के जुड़ जाने से ये हो जाता है 6S। Safety इसलिए बाद में 5S में जोड़ा गया क्योंकि ये सब काम करते हुए हमें सुरक्षित भी रहना है, तो ये भी एक ज़रूरी चीज़ है, ये भी एक ज़रूरी आइटम है जो हमें फॉलो करना है। तो इसलिए हमने 5S में एक और एस जोड़ के इसे 6S किया है। फिर भी 5S 6S से ज़्यादा पॉपुलर है, ज़्यादातर हम 5S का ही प्रयोग करते हैं, उपयोग करते हैं। धन्यवाद।